नमस्कार, मैं हूं काव्या कौशिक और आप देख रहे हैं Bihar InShots. बिहार में इन दिनों मौसम का मिजाज बदला हुआ है। जी हां, आपको बता दें कि बिहार के कुछ जिलों में बारिश हो रही है तो वहीं कुछ जिलों में भीषण गर्मी भी पड़ रही है। ऐसे में आपको बता दें कि 23 से 25 मई के बीच में बिहार के अधिकांश जिलों में मौसम विभाग के अनुसार बारिश होने की संभावना भी बताई जा रही है। वहीं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में सबसे गर्म जिला औरंगाबाद रहा है। आपको बता दें कि बिहार के ज़्यादातर जिलों में शुक्रवार को मौसम सामान्य रहा। राजधानी पटना के तापमान में चार डिग्री की बढ़ोतरी हुई। वहीं 24 घंटे में अररिया, भागलपुर और किशनगंज को छोड़कर सभी जिले में अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी जो है दर्ज की गई है। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक बिहार में 22 मई तक मौसम शुष्क बना रहेगा। 23 मई को बिहार के 19 जिलों और 24-25 मई को पूरे राज्य में तेज हवा के साथ बारिश की संभावना बताई जा रही है। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। तो वहीं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में राजधानी पटना की बात कर ले तो 4 डिग्री सेल्सियस जो है बढ़ोतरी दर्ज की गई है। तो वहीं सबसे गर्म जिला औरंगाबाद रहा है। ऐसे में आपको बता दें कि 24 और 25 मई को मौसम विभाग के अनुसार जो है बारिश होने के लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। वहीं आपको बता दें कि पटना के अधिकतम तापमान में गुरुवार के मुकाबले शुक्रवार को तीन दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी दर्ज की गई। शुक्रवार को अधिकतम तापमान चालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी में अगले पाँच दिनों तक कोई विशेष बदलाव नहीं होगा। अधिकतम तापमान में मामूली बदलाव की संभावना है। पटना में शाम होते ही 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पूर्वा हवा चलेगी। इससे लोगों को गर्मी से राहत तो मिलेगी, लेकिन राजधानी पटना में अभी बारिश या फिर गर्मी से राहत मिलने की कोई संभावना नहीं बताई जा रही है मौसम विभाग के अनुसार। वहीं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे की बात करें तो औरंगाबाद सबसे गर्म रहा। यहाँ का अधिकतम तापमान बयालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पटना का चालीस दशमलव आठ डिग्री, गया बयालीस दशमलव एक डिग्री, रोहतास की बात कर ले तो चालीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। शेखपुरा इकतालीस दशमलव तीन डिग्री, जमुई चालीस दशमलव तीन डिग्री, वैशाली चालीस दशमलव तीन डिग्री और नवादा इकतालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं नालंदा की बात करें तो चालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस जो है तापमान दर्ज किया गया है। तो सबसे बिहार का सबसे गर्म जिला औरंगाबाद रहा। वहीं अगर बात कर ले कि राजधानी पटना की, तो राजधानी पटना में अभी खासा राहत नहीं मिलने वाली है, लेकिन मौसम विभाग के अनुसार ये अनुमान लगाया जा रहा है कि 24 और 25 मई को बिहार के अधिकतर जिलों में बारिश होने की संभावना को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। ऐसे में आपको बता दें कि बढ़ती गर्मी को देखते हुए आपको सतर्क रहना बेहद जरूरी है, क्योंकि लू की स्थिति भी बन जाती है और इससे लोगों का तबीयत खराब होने लगता है। तो फिलहाल के लिए खबर में इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।